Hi guys welcome back to another video तो आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ आपने कैसे प्रॉपरली अपने DSLR को या फिर अपने स्मार्टफोन को दोनों को कैसे क्लीन करना है स्पेशली कैमरा कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, ये क्रीम कौन सी है या फिर बाकी के प्रोडक्ट कौन से हैं जो मैं यूज़ करता हूँ, जिसकी मदद से मेरा कैमरा हमेशा नए की तरह लगता है। और अगर आप उसको रीसेल भी करते हैं तो अगर आप ये क्लीनिंग प्रोसेस को उसके ऊपर अप्लाई करते हैं तो आप भी अपने कैमरा को काफ़ी अच्छी वैल्यू में बेच सकते हैं, आपका कैमरा नए की तरह लगेगा। तो करते हैं फटाफट से इस वीडियो को शुरू और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आपने क्लीन करना है किन किन बातों का ध्यान रखना है कौन कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो आपने नहीं करनी क्लीनिंग करते वक्त।
जानिए फोटोग्राफी और वीडियो प्रोडक्शन से रिलेटेड हर एक बात। Watch, learn, enjoy.
तो गाइस सबसे पहले मैं आपको टेबल पे दिखाता हूँ, मेरे टेबल पे पड़ा क्या, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये है माइक्रोफाइबर क्लीनिंग क्लॉथ जो मेरे को जो है Cleaning Kit में मिले हैं, तीन क्लॉथ मिलते हैं जो बहुत सॉफ्ट होते हैं। और इसके बाद गाइस मेरे को ये जो है खाली बॉटल मिली थी, इसमें मैंने सिर्फ पानी भरा और कुछ भी नहीं है, मैं कोई भी जो है कोलिन या कुछ भी इस्तेमाल नहीं कर रहा, स्प्रे के लिए है ये, स्प्रे करना हो। उसके बाद है गाइस ये ब्रश, जिसमें जो दो तरह के ब्रश मिलते हैं हमें, एक तो है इस तरह का ब्रश और दूसरा है इस तरफ जो है फोम टाइप जो है यहाँ पे लगी हुई है, तो ये जो है ये भी काम की होती है काफ़ी। और इसके अलावा गाइस हमें यहाँ पे मिले हुए टिश्यू पेपर, जिससे जो है हम साफ कर सकते हैं। ये अलग तरह की टिश्यू है, ये पेपर ही है बट बहुत सॉफ्ट है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और इसके अलावा गाइस हमें मिलता है ब्रश जो है क्लीनिंग के लिए, डस्ट को हटाना उसके लिए। और ये है गाइस पंप, जिससे जो है हवा के प्रेशर से जो है हम डस्ट को भगा सकते हैं या फिर दूर कर सकते हैं। और ये है गाइस Min Cream जो मैं यूज़ करता हूँ मोस्टली डिवाइसेस को साफ़ करने के लिए। ये क्रीम जो है काफ़ी कमाल की है, इसको कैसे लगाना वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। तो ओवरऑल चीज़ें जो गाइज मैं आज जो है ये यूज़ करने वाला हूँ Cleaning Kit में। अब मैं आपको पूरी क्लीनिंग करके दिखाता हूँ कैसे जो है कैमरे की क्लीनिंग करता हूँ मैं। तो गाइज अभी मेरे पास है कैनन का एम फिफ्टी मार्क टू और जो इसकी स्क्रीन है काफ़ी डर्टी हो चुकी है और जो फ्रंट का लेंस है, ग्लास है, वो भी काफ़ी ज़्यादा जो है डर्टी हुआ पड़ा है। तो मैं आपको इसके जो है सैंपल दिखाता हूँ क्लीन करके कि मैं इसे कैसे क्लीन कर सकता हूँ या फिर मेरा क्या स्टाइल है इसका क्लीन करने का। तो सबसे पहले गाइज आपने यूज़ करना है पंप। पंप से आपने जो है ओवरऑल जो डस्ट है उसको रिमूव करना है। तो डस्ट कैसे रिमूव होती है, जैसे आप इसको प्रेस करेंगे इसमें से हवा बाहर आती है। तो आपने जो ये जो व्यू फाइंडर है या फिर जो छोटी छोटी जगह है जहाँ पर कपड़ा नहीं जा सकता वहाँ पर जो है आपने क्लीनिंग करनी है। और 360 व्यू में आपने प्रॉपर जो है इसको पहले एयर से क्लीन करना है ताकि जितनी भी डस्ट है वो निकल जाए और जो आपके पोर्ट्स हैं उसको ओपन करके जो है आपने यहाँ पे भी क्लीन करना है। इससे क्या होता है, डस्ट उड़ के बाहर आ जाती है और अगर यहाँ पे भी बैठी भी होती है आपको दिखती नहीं है जो, तो वो जो है क्लीन हो जाती है। Same goes with H D M I, आपने जो है H D M I port जो है खोल के यहाँ पे जो है इस तरह से क्लीन करना है। और ये सारे पोर्ट्स क्लीन होने के बाद जैसे ये बटन कंट्रोल्स है इसको भी आपने चेंज करके जो है ऐसे क्लीन करना है और फिर ऑफ कर देना है, क्योंकि बटन चेंज करेंगे तो जो अंदर की जगह है वो भी थोड़े बहुत जो पोर्शन आपको मिल जाता है साफ करने का वहाँ पे कर सकते हैं। ये जो एरिया है जहाँ पे कपड़ा नहीं घुस सकता इस साइड, यहाँ पे भी जो है आपने इस तरह से प्रेशर से हवा मारनी है। तो थोड़ी देर हवा मारने के बाद आपने गाइज नेक्स्ट जो चीज़ लेनी है वो है नॉर्मल क्लॉथ। मैं ले रहा हूँ ये वाला माइक्रोफाइबर क्लॉथ, इससे जो आपने ओवरऑल जो है नॉर्मली क्लीन करना है। अभी कोई भी जो है हमने डिवाइस पे कोई भी क्रीम या फिर पानी का सोल्यूशन नहीं लगाना, कोई भी पानी नहीं लगाना, सिर्फ नॉर्मली क्लीन करना है। मैं थोड़ा सा जल्दी कर रहा हूँ, आप आराम से कर सकते हैं, टाइम ले सकते हैं, अपना प्रॉपर क्लीन कर सकते हैं। इस तरह से जो आपने कपड़े से जो है प्रॉपर सारा क्लीन करना है, फ्रंट ग्लास क्लीन करना है। और फिर जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो है, पहले हम लेंगे गाइज स्क्रीन के लिए। स्क्रीन को हम पहले साफ़ करेंगे। स्क्रीन को साफ़ करने के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ Min Cream. Min Cream को आपने सिंपली क्या करना है गाइज, जो Min Cream है उसको आपने कपड़े पे लेना है, आपने डायरेक्टली स्क्रीन पे नहीं लगाना, कपड़े पे लेना है। इस तरह से जो है मैंने क्रीम यहाँ पे थोड़ी सी ले ली है, देखो क्वांटिटी इतनी सी है, ज़्यादा नहीं लेनी गाइस, क्योंकि ये जो है मिक्स हो जाती है। जब हम इसको जैसे जैसे हम इसको साफ़ करते जाएंगे तो ये अपने आप डिजोल्व होती जाती है। तो हमने हल्की सी क्रीम जो है इस तरह से ले लेनी है और Min Cream को जो है इस तरह से लगा लेना है। मेक श्योर गाइज आप जो क्रीम है बॉडी पर ना लगाए, सिर्फ स्क्रीन पे लगानी है, बॉडी पे नहीं लगानी इस चीज़ को। ये बॉडी के लिए बनी है बट हम यूज़ नहीं करेंगे, थोड़ी बहुत आसपास लग जाए तो कोई बात नहीं। तो थोड़ी बहुत हमें इतनी स्क्रीन पे चाहिए थी जो हमने ले ली। अब आपने गाइज मेक श्योर ये ध्यान रखना कि स्क्रीन जो है ओवरऑल सारी जगह पर लग जाए। उसके बाद आपने कपड़े की जो साफ साइड है वो लेनी है और उससे जो है इसको क्लीन करना है। उसके बाद आपकी जो स्क्रीन है बिल्कुल नई जैसी हो जाएगी, बिल्कुल चमक करेगी और कोई भी फिंगरप्रिंट होगा या कुछ भी होगा तो वो एकदम साफ हो जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें, अभी मैंने थोड़ा बहुत क्लीन किया इसको, अगर मैं इस तरह से घुमा के क्लीन करूँ तो काफ़ी जो है फिंगरप्रिंट जल्दी रिमूव हो जाते हैं। तो अब आप देखें तो गाइस काफ़ी हद तक जो है नई जैसी क्लीन हो गई है स्क्रीन, काफ़ी हद तक जो है नए जैसा कैमरा लग रहा है। तो ये हो गई क्रीम यहाँ के लिए, स्क्रीन के लिए। इस Min Cream का जो लिंक है, जो मिनी क्रीम है, इसका लिंक आपको जो है अमेजोन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। अब सेम गोज विद यहाँ पे आपने जो फ्रंट लेंस है वहाँ पे हल्की सी क्रीम लगानी है, ज़्यादा नहीं लगानी। और उसके बाद गाइज आपने माइक्रोफाइबर क्लोथ जो साफ साइड है वो लेनी है और आपने इस तरह से क्लीन करना है, आराम से करना है, हल्के हाथों से करना है, प्रेशर नहीं डालना है इसके ऊपर गाइस, बहुत सॉफ्ट हाथों से करना है क्योंकि ये डेलिकेट चीज़ है, तो आपने बहुत आराम से जो है इसे क्लीन करना है। अब गाइज हमारा जो ग्लास है, जितना भी ग्लास लगा हुआ है, जैसे कि ये हो गया या फिर जो हमारा स्क्रीन हो गई, उसको हमने Min Cream से साफ़ करना है। उसके बाद गाइज हमें बाकी की जो बॉडी है वो हमने दूसरे जो नॉर्मल वाटर है उससे क्लीन करनी है, पर वो हम अभी नहीं करेंगे। उसके बाद गाइज आपने लेना है ये ब्रश, बहुत काम का ब्रश है। इस ब्रश का फ़ायदा ये होता है गाइज, ये बहुत ही बारीक जगह पर जो है आराम से चला जाता है और ये बहुत सॉफ्ट है। ये आपके जो सेंसर है, सेंसर सॉरी, ये आपका जो कैमरा है गाइज उसके ऊपर जो है स्क्रैच नहीं करता। मान लीजिए मेरे को व्यू फाइंडर है, व्यू फाइंडर में अब क्लीनिंग करना है, अगर यहाँ पर गाइज मैं क्लोथ से साफ करूंगा तो सही से क्लीनिंग नहीं हो पाएगी। तो आपने जो है आराम से यहाँ पे हल्के हाथों से है क्लीनिंग करनी है और उसके बाद क्लीनिंग करने के बाद दोबारा से यहाँ पे इस तरह से हवा का प्रेशर डालना है। मेक श्योर गाइज आप जब भी डीप जगह जो गहराई है वहाँ पे क्लीन कर रहे हैं तो आपने हवा का प्रेशर जरूर मारना है, ताकि जो है जो भी डस्ट पार्टिकल आप इसे साफ कर रहे हैं वो वहाँ से हट जाएं और वो उड़ के प्रेशर से बाहर आ जाएं। इसी तरह से गाइज आपने स्क्रीन खोल के जो है इस तरह से यहाँ पे सारा साफ करना है, जितने भी कॉर्नर्स हैं वो सारे साफ करने हैं, बटन कंट्रोल सारे साफ करने हैं। पहले ब्रश से जो है ओवरऑल जो है आपने पूरी क्लीनिंग करनी है, उसके बाद जो है ये क्लीन के लिए पंप लगाना है, पंप से साफ करना है। हवा के प्रेशर से सारी डस्ट जो है उड़ जाएगी। वैसे मैं अपना कैमरा साफ कर रखता हूँ, कैमरा अगर ज़्यादा गंदा हो तो आप ज़्यादा टाइम लगा सकते हैं। मेरे को ज़्यादा नीड नहीं पड़ रही है अभी इसको क्लीन करने की, क्योंकि मैं हर दो तीन दिन बाद जो है इसे क्लीन कर लेता हूँ। और उसके बाद गाइज हमने जो है इस ब्रश को यूज़ करना है। ये वाला जो ब्रश है, इसके अंदर जो हमें ब्रश दे रखा है वो इस तरफ जो, जो है ये थोड़ा सा हार्ड ब्रश है। ये हार्ड इसलिए गाइज जो लेंस का ये वाला एरिया होता है, इस रिंग को अगर आप साफ़ करना चाहते हैं तो इससे कर सकते हैं। यहाँ पे डस्ट पार्टिकल जम जाते हैं क्योंकि ये बहुत डीप जगह है, तो आप हल्का हल्का ऐसे ऐसे करके, तो मान लीजिए आप बहुत ही जहाँ पे रेत है, जहाँ पे मिट्टी है, वहाँ शूट करके आए तो इस हिसाब से जो आप सारा साफ़ कर सकते हैं। ये थोड़ा हार्ड ब्रश होते हैं और आप जो है लेंस के रिंग को इससे बहुत अच्छे से साफ़ कर सकते हैं। मेरी लेंस की रिंग काफ़ी हद तक साफ़ है, अगर आपकी गंदी होगी तो डस्ट पार्टिकल आराम से निकल जाएंगे। आपने जो साफ़ करना है, मैं आपको प्रोसेस बता देता हूँ। साफ़ आपने एक ही डायरेक्शन में करना है, इस तरह से आपने साफ़ करना है ताकि मिट्टी जो है बाहर की तरफ जाए। ऐसे ऐसे ना करें, मैं आपको ऐसे ऐसे करके दिखा रहा था सैंपल के लिए, बट आपने जो है ऐसे साफ़ करना है गाइस। इस तरह से क्लीन करके जब डस्ट पार्टिकल यहाँ पे आपको दिखने लग जाएंगे तो आपने हवा से उसको बाहर की तरफ ऐसे साफ़ कर देना है। उसके बाद गाइस आपने यहाँ पे कपड़ा लगा देना है। इस तरह से गाइस तो हो गया ये चीज़ें क्लीन करने की। इसके अलावा गाइस आपको जो है मान लीजिए हमारा कपड़ा बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है तो हम जो है इस टिश्यू पेपर को भी यूज़ कर सकते हैं लेंस क्लीनिंग के लिए या फिर ग्लास क्लीनिंग के लिए। जो एक कपड़ा है, जो ये पेपर है काफ़ी सॉफ्ट है, इस पेपर को जो है आप ग्लास के लिए और स्क्रीन के लिए जो है यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने कपड़े से ही साफ़ कर लिया क्योंकि मैंने Min Cream यूज़ करी है। अगर आप खाली पानी से साफ़ करते हैं तो आप जो है उस टिश्यू को यूज़ कर सकते हैं। अब बात आती है गाइज इस चीज़ की। इस चीज़ को आपने कैसे यूज़ करना है। खाली बॉटल मिली थी, इसमें मैंने जो है पानी भरा है। कुछ जो Cleaning Kit है उसके साथ आपको लिक्विड भी मिलता है, तो आपने लिक्विड को जो है या जो भी अगर आप पानी लेना चाहते हैं तो आपने साफ कपड़ा लेना है। मेक श्योर कि Min Cream ना लगी हो। मैं, जो मेरा कपड़ा है इसमें Min Cream लगी हुई है तो मैं ये वाला साइड जो है इसकी ले रहा हूँ। आप न्यू कपड़ा भी ले सकते हैं, तीन कपड़े साथ में मिले हैं। तो आपने जो पानी को है डायरेक्टली इसके ऊपर जो है स्प्रिंकल करना है इस तरह से, ताकि जो है आपके कैमरे के ऊपर ज़्यादा पानी ना जाए। तो आपने जो है डायरेक्टली कपड़े के ऊपर करना है और फिर जो है आपने अपने कैमरा की बॉडी को इस तरह से साफ़ करना है। आराम आराम से करना है, हल्के हाथों से करना है और इस तरह से क्लीन करना है। हर पोर्शन को, व्यू फाइंडर को, एजेस को, ये जो ये जो एरिया होता है यहाँ पे हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं कैमरा को, तो इसको आपने ज़रूर साफ़ करना है। यहाँ पे जो आपकी ग्रिप जो है काफ़ी क्लीन रहेगी और आपका कैमरा जो है यहाँ से ज़्यादा घिसता है, तो आपने इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है। इस तरह से आपने सिंगल फिंगर से जो है आपने प्रॉपर क्लीन करना है। यहाँ पे मैंने Min Cream इसलिए लगाई थी ताकि मेरे फिंगरप्रिंट जल्दी रिमूव हो जाए। उसके बाद आपने पानी से, हल्के पानी से इसको साफ़ करना है ताकि जो है यहाँ पे चिकनाहट ना रहे। और इसी तरह से आपने बटन कंट्रोल्स को साफ़ करना है। लेंस को आप साफ़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, पर पानी के स्पॉट आएंगे, पानी के जो निशान होते हैं वो आएंगे, उसको क्लीन करने के लिए आप उस पेपर को यूज़ कर सकते हैं जो मैंने अभी दिखाया था, उससे जो है वो क्लीन हो जाएंगे। अब बात आती है गाइज डीप क्लीनिंग की, अंदर से क्लीन कैसे करना है। तो गाइज मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा, आपको अगर अपने कैमरा को अंदर का सेंसर क्लीन करना है, अगर इसके अंदर जो मैं आपको कैमरा दिखाऊं, ये जो सेंसर अगर आप क्लीन करना चाहते हैं, ये वाला सेंसर जो है, इसको आपने गाइस खुद से साफ़ नहीं करना, ये आप कंपनी से करवाएं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आप जो है ना चाहते हुए भी कुछ ऐसी मिस्टेक कर देंगे जिससे जो है आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं खुद पर्सनली जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू वो यही है कि मैं जो है इसे खुद क्लीन नहीं करता, मैं कंपनी में जाता हूँ, इसीलिए जो है कंपनी में सर्विसिंग बनी है, इसी चीज़ के लिए वो जो है एक्सपर्ट है। तो आप बाहर से पूरा क्लीन कर सकते हैं, बट अगर आपको लग रहा है आपके सेंसर पे डस्ट है तो वो आपने जो है खुद से क्लीन नहीं करनी। मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा, क्योंकि वो थोड़ा रिस्की काम होता है और इस चीज़ में आपको रिस्क नहीं लेना चाहिए। तो गाइज़ ये जो है ओवरऑल आपने जो है इस तरह से क्लीनिंग करनी है। ऑलमोस्ट मैंने सारी चीज़ें यूज़ कर ली हैं और उसके बाद गाइज़ जब सारा कुछ सारा कुछ क्लीनिंग हो जाए तब आपने बिल्कुल साफ़ कपड़ा लेना है और साफ़ कपड़े से सारा जो है साफ़ करना है कैमरे को। इसी तरह से गाइज़ जो आपका मोबाइल फ़ोन है उससे आपने जो है साफ़ करना है। स्मार्टफोन में भी जो आपके स्पीकर वाला एरिया वहाँ वहाँ पे आप इससे साफ़ कर सकते हैं स्पीकर्स में, और आप जो है स्पीकर को इससे भी साफ़ कर सकते हैं, जो ब्रश है आपको इससे क्लीन कर सकते हैं। सेम Min Cream आप अपनी एलसीडी स्क्रीन पर या फिर और भी डिवाइसेस हैं उस पर लगा सकते हैं और सेम प्रोसेस से साफ़ कर सकते हैं। जहाँ डेलिकेट चीज़ हो वहाँ पर आपने जो है ब्रश को यूज़ करना है।
तो गाइज इस तरह से आपने जो है अपने डिवाइस को क्लीन करना है। मेक श्योर कि आप जो मैंने गलतियां बताई वो ना करें और जो है इस प्रोसेस में जल्दबाजी ना करें, धीरे धीरे करें और हमेशा जो है अच्छी लाइटिंग वाली कंडीशन में करें जहाँ पे प्रॉपर लाइट हो, क्योंकि अगर प्रॉपर लाइटिंग होगी तभी आपको जो है प्रॉपर डस्ट पार्टिकल्स दिखेंगे कि कहाँ कहाँ पर है। और फिर उसके बाद जो है अपने कैमरा को क्लीन करके अच्छे से बैग में रख दें। इसके अलावा कुछ एक्सेसरीज भी हैं जो मैं कैमरे के साथ काफ़ी अच्छे से यूज़ करता हूँ क्लीन करने के बाद, जिसका लिंक आपको गाइज I card पे या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप वो एक्सेसरीज को अपने कैमरा के साथ यूज़ करते हो तो आप काफ़ी हद तक जो है अपना वर्क फ्लो भी बढ़िया कर सकते हैं। तो ठीक है गाइज, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आप सभी से अगली वीडियो में।